Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट की काफ़ी सारी वैकेंसीज एक के बाद एक निकल कर आ रही हैं। स्टेट लेवल पर भी काफ़ी परमानेंट वैकेंसीज आप देख रहे होंगे और सेंट्रल लेवल पर भी वैकेंसीज आ रही हैं, तो इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करना है। अगर आप टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है, ग्रेजुएट है, सबके लिए अलग अलग जो है काफ़ी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिल रही हैं। तो अभी एक और नई अपडेट आ गई है, ऑनलाइन एप्लीकेशन भी शुरू हो गए हैं, डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट भी जारी हो गई है, वेबसाइट पर सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। उसमें जो खास खास बातें हाईलाइट्स हैं वो मैं आपके लिए वीडियो में कवर कर देती हूँ। केंद्र सरकार की means central government, government of India की परमानेंट जॉब्स के लिए एडवर्टीजमेंट रिलीज हुए, जिसमें 2006 परमानेंट पोस्ट है। ऑल इंडिया वैकेंसीज है, पूरे देश भर में भर्ती होगी, पूरे देश भर में एग्जाम सेंटर्स होंगे। जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं, S T S C, P W D candidates हैं, उनके लिए कोई भी फीस नहीं है। सभी कैटेगरी के महिला अभ्यर्थियों के लिए एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। तो ट्वेल्थ पास होना होगा मिनिमम या ग्रेजुएट है तो एप्लीकेशन कर सकते हैं। इस अपॉर्चुनिटी को नहीं छोड़ना। इनफैक्ट जो भी अपॉर्चुनिटी आ रही है उसको नहीं ही छोड़ना अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर बाद में वैकेंसीज देखने को मिले लंबे समय तक या नहीं मिले, अग्निवीर हो जाए सारे के सारे जॉब्स, तो अग्निवीर पैटर्न पर आने लग जाएंगे तो वैसे भी फिर टेम्पररी हो जाएंगे। तो अभी जो भी परमानेंट आ रहे हैं उन अपॉर्चुनिटीज को वैसे भी मिस नहीं करना चाहिए। चलिए आगे देख लेते हैं बाकी details. Total advertisement number of pages अगर बात करेंगे तो 83 तिरासी पेज है, जो पूरा पढ़ना पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो मेन चीजें कवर कर लेते हैं। डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन 26 जुलाई से ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं, 26 जुलाई से लेट इवनिंग कल जो है ना, आज 27 जुलाई को वीडियो बने, 26 जुलाई को लेट नाइट लेट इवनिंग आप कह सकते हैं डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट जारी किए गए हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन भी शुरू हो गई है। सेवनटीन अगस्त 17 अगस्त तक ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। फी वगैरह, अच्छा एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूं, फीस तो बिल्कुल कम है, बहुत लोगों के लिए तो फीस ही नहीं है, लेकिन जब आप करेक्शन करने जाएंगे तो करेक्शन फीस बहुत ज़्यादा है। तो एप्लीकेशन फीस से ज़्यादा करेक्शन फीस है, इसलिए बहुत सावधानी से आराम से बैठ के अप्लाई करें ताकि कोई गलती हो ही ना कि करेक्शन करना पड़े। एग्जामिनेशन कंप्यूटर बेस्ड रहेगा और एक स्किल टेस्ट रहेगा, मतलब एक एग्जाम होगा और एक स्किल टेस्ट होगा, दो ही रहेंगे। तो कंप्यूटर बेस्ड रहेगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन रहेगा जो टेंटेटिवली अक्टूबर या नवंबर मंथ में होने वाली है। 2006 वैकेंसीज हैं टोटल। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, नोटिफिकेशन कहाँ से रिलीज हुई है जैसा आप समझ पा रहे होंगे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एसएससी की तरफ से है, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ये नोटिस रिलीज हुई है। और ये है stenographer grade C and grade D examination 2024। दोनों में ग्रेड सी और ग्रेड डी दोनों के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो सेम रहने वाली है। स्किल टेस्ट होगा स्टेनोग्राफी का, लेकिन ऐसे कोई सर्टिफिकेट इन्होंने नहीं मांगा है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करेंगे, वैकेंसी यहाँ पर क्या लिखा है, tentative there are approx 2006 vacancies. थोड़ा बहुत प्लस माइनस होता है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं होता है। ऐसा नहीं है कि 2000 से 1000 हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि 2000 से 4000 हो जाएगा, थोड़ा बहुत प्लस माइनस होता रहता है। हाँ, लेकिन इस बार गवर्नमेंट ने रेलवे वाली जितनी वैकेंसीज आई थी उनको बाद में फिर सबको बढ़ा दिया, दो गुना तीन गुना बढ़ा दिया, तो वो हो सकता है कि बढ़ जाए फिर। चलिए देखते हैं फिर और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या बता रहे हैं वो सारी चीजें देख लेते हैं। Candidate must be citizen of India, subject of Nepal, तो मतलब ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। एज क्राइटेरिया समझेंगे। एज क्राइटेरिया अगर ग्रेड सी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो 18 से 30 साल होना चाहिए। अगर एज कैलकुलेशन देखिए, जो बाउंड्री लाइन पे रहती है जिनकी एज जैसे 29 30, तो उनके लिए ये रेफरेंस के लिए, अदरवाइज अगर आपके एज 20 साल है 22 साल है तो इजीली आप समझ लेंगे। फर्स्ट अगस्त 2024 को बेस लेके एज कैलकुलेशन करनी है। अगर आपको समझने में प्रॉब्लम हो रही है एज कैलकुलेशन में तो ये रेफरेंस के लिए दिया हुआ है। सेकेंड अगस्त 1994 से लेके फर्स्ट अगस्त 2006 के बीच में डेट ऑफ बर्थ आपकी होनी चाहिए, तो मतलब आप ग्रेड सी स्टेनोग्राफर के लिए एलिजिबल हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए एज तीन साल कम कर दिया अपर एज लिमिट, 27 इयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एज कैलकुलेशन के लिए कट ऑफ डेट रहेगी फर्स्ट अगस्त 2024। अगर आपको समझने में या कैलकुलेट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो रेफरेंस के लिए ये दो डेट दिए हुए हैं, जो थोड़ा फर्क रहेगा क्योंकि अपर एज लिमिट 27 है, इसलिए सेकेंड अगस्त 1997 से लेके फर्स्ट अगस्त 2006 के बीच में जिनका डेट ऑफ बर्थ है वो बिल्कुल यहाँ पर एज के हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। ये एज जो क्राइटेरिया अपर एज लिमिट है ये जनरल कैंडिडेट्स के लिए होती है, सामान्य वर्ग के लिए होता है, अनारक्षित वर्ग के लिए होता है। अगर आप S C S T candidate हैं तो पाँच साल की छूट मिलेगी, लेकिन आपके पास सर्टिफिकेट प्रॉपर जो है ना फॉर्मेट में होना चाहिए। फॉर्मेट वगैरह दिया होता है एडवर्टीजमेंट में, चेक कर लें। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन साल की छूट रहती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। पीडब्ल्यूडी अनारक्षित अनरिजर्व के लिए टेन इयर्स की मिनिमम छूट रहती है। अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी से हैं तो एज में और भी रिलैक्सेशन आपको मिलती है। तो ये हो गया ग्रुप सी के लिए। कुछ फीमेल कैंडिडेट्स कहते हैं कि उनको छूट मिल रही है या नहीं मिल रही है, तो वो एक बार देख लेते हैं। देखिए महिलाएं जो है ना, सभी महिलाओं के लिए छूट नहीं है, लेकिन अगर विडोज हैं, डाइवोर्स्ड वीमेन है या women judicially separated and not remarried, तो उनके लिए छूट रहती है यहाँ पर ग्रुप सी के लिए, सिर्फ ग्रुप सी के लिए रहेगा। स्टेनोग्राफर ग्रुप सी में जो अप्लाई करना चाहेंगे तो अगर महिलाएं ऐसी हैं जो कि विडोज हैं या डाइवोर्स्ड हैं तो उनके लिए thirty five years upper age limit है। और अगर विडोज हैं, डाइवोर्स्ड वीमेन है, S C S T category के, तो उनके लिए अपर एज लिमिट 40 इयर्स है, लेकिन सिर्फ ग्रुप सी के लिए। बाकी जो महिलाएं हैं उनके लिए छूट नहीं है। इसलिए मैंने कहा, बता दिया, क्योंकि कई बार पूछती है महिलाएं कि गवर्नमेंट देती है सेंट्रल गवर्नमेंट छूट तो सभी के लिए है क्या, तो सभी के लिए तो नहीं है। तो ये हो गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चेक करेंगे, एग्जाम पैटर्न वगैरह।
एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चेक कर सकते हैं पेज नंबर एट पर, और उसके हिसाब से कट ऑफ डेट रहेगी 17 अगस्त 2024, 17 अगस्त 2024 तक जो क्वालिफिकेशन है, मिनिमम क्वालिफिकेशन जो मांग रहे हैं वो कंप्लीट हो चुकी होनी चाहिए, मतलब अपीयरिंग वाले कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो इसके हिसाब से ट्वेल्थ पास होना होगा, candidate must have pass twelfth standard और इक्विवेलेंट। तो बारहवीं पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, आर्ट्स साइंस कॉमर्स किसी भी स्ट्रीम से बारहवीं पास होना चाहिए और सत्रह अगस्त तक क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो चुकी होनी चाहिए। इसमें परसेंटेज का प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी प्रतिशत अंक के साथ, किसी भी परसेंटेज के साथ आपने बारहवीं पास किया है तो बिल्कुल एप्लीकेशन कर सकते हैं। इसके अलावा प्रतिशत अंक तो नहीं मांग रहे हैं, साथ ही साथ किसी भी तरीके की एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट नहीं मांग रहे हैं, जैसे स्टेनोग्राफी टेस्ट होगी, स्किल टेस्ट, बट लेकिन कोई उसके लिए सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा है। एप्लीकेशन करने के लिए ऑनलाइन मोड रहेगा एप्लीकेशन का, वन टाइम रजिस्ट्रेशन पहले करेंगे, उसके बाद फिर आ, बाकी प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पर ही फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करेंगे और इसके बाद एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की डिटेल अगर चेक करना चाहें तो पेज नंबर टेन पर, दस पेज नंबर पे आपको मिल जाता है, जिसमें क्लियर लिखा है women candidate, candidate belonging to S C S T P W D ex serviceman, इनके लिए फी एग्जाम्प्ट किया हुआ है, कोई फीस नहीं रहेगी। बाकी जो पुरुष अभ्यर्थी है, मेल कैंडिडेट है, तो जो मेल कैंडिडेट हैं जनरल के, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के मेल कैंडिडेट्स हैं, उनके लिए one hundred rupees application fees होने वाली है और फीस नॉन रिफंडेबल रहेगी। करेक्शन मैंने जैसे बताया कि फॉर्म भरते समय सावधानी बरतें, क्योंकि करेक्शन फीस ही बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। Two hundred rupees correction fees यहाँ पर ऐसे दिखाई दे रही है first time and five hundred rupees. फिर से बार बार करेक्शन करेंगे तो 200 500, तो फॉर्म के फीस से ज़्यादा करेक्शन के चार्जेस हैं, इसीलिए फॉर्म इतनी सावधानी से भरें कि एप्लीकेशन के बाद करेक्शन की ज़रूरत ना पड़े। सेंटर अगर एग्जाम के देखना चाहते हैं तो पेज नंबर 12 आप विजिट करेंगे, जिसमें कि सभी जो है ना exam centre and centre code के साथ दिया गया, all over India exam centres रखे जा रहे हैं, all over India exam centres बनाए जाएंगे। जो भी आपके नियरेस्ट सेंटर है वो मोस्टली आपको मिल जाएगा या आसपास ही आपको अपने स्टेट में सेंटर मिलेंगे। सेंटर में रिक्वेस्ट अगर आप करेंगे चेंज करने का तो बाद में कंसिडर नहीं होता है, तो जो आपको फिल करना है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में देखें जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग होगा, जनरल अवेयरनेस होगा, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन होगा, जिसमें कि दो घंटे का टाइम आपको मिलेगा। एंड क्वेश्चन में जो सिर्फ वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस रहेंगे, और हिंदी और इंग्लिश दोनों ऑप्शंस आपको मिलेंगे। हिंदी में पढ़ के आंसर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, इंग्लिश में पढ़ के आंसर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। निगेटिव मार्किंग रहेगी वन बाई फोर मार्क्स की, मतलब कि अगर आप चार गलत आंसर करते हैं, फोर रॉन्ग आंसर्स होंगे तो वन मार्क आपके कट हो जाएंगे। इस तरीके से तो तुक्के नहीं लगा सकते हैं।
इसके बाद इसमें कंप्यूटर बेस्ड जो सिलेबस है, इंडिकेटिव सिलेबस, वो अगर आप चेक करना चाहते हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि सिलेबस क्या है, तो वो पेज नंबर 15 से शुरू हो गया है। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में क्या पूछने वाले हैं, जनरल अवेयरनेस में क्या पूछने वाले हैं, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन में क्या पूछने वाले हैं, ये सब जो है दिया हुआ है। स्किल टेस्ट रहेगा, स्टेनोग्राफी आपको आना चाहिए। अभी आप देखें कोई भी सर्टिफिकेट नहीं मांगा जा रहा है इसके लिए, लेकिन जो है ना स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफी वो लेंगे जो कि इंग्लिश में रहेगा, 50 मिनट्स ड्यूरेशन रहेगा। एंड डी के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, दोनों का ऑप्शन दिया हुआ है। तो यहाँ पर दिया हुआ पेज नंबर 16 पे आप स्टेनोग्राफी टेस्ट पूछ सकते हैं। Candidate who opt to take the stenography test in Hindi will be required to learn English stenography and vice versa after. देखिए, एक आप कोई भी स्टेनोग्राफी दे सकते हैं हिंदी या इंग्लिश, लेकिन आपको सीखना दोनों होगा बाद में। तो हिंदी या इंग्लिश कोई भी एक स्टेनोग्राफी टेस्ट आप शुरू में दे सकते हैं एग्जाम पास करने के लिए, लेकिन बाद में आपको दोनों लर्न करना होगा। अगर हिंदी में देंगे तो इंग्लिश सीखना होगा स्टेनोग्राफी, और अगर इंग्लिश में देंगे तो हिंदी स्टेनोग्राफी आपको सीख लेनी होगी। जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है अगर वो चेक करना चाहते हैं तो पेज नंबर 17 आप विजिट करेंगे। पेज नंबर 17 पर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो आपको लगेंगे फॉर्म भरने के लिए वो लिस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह बाद का स्टेप रहेगा, जब आपको ज्वाइन करना रहेगा तब के लिए। पोस्ट प्रेफरेंस में preference for various post and department will be taken from the candidate through online option. तो प्रेफरेंस आप दे सकते हैं कि कौन सा डिपार्टमेंट या कौन सा पोस्ट आपको चूज करना है। वो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में लाना होगा, जो कि जनरल के लिए 30% है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 25% एंड अदर कैटेगरीज यानी कि एससी एसटी वगैरह के लिए 20%। इतना तो आपको क्वालिफाइंग लाना होगा, अदरवाइज जो है ना आप एग्जाम से आउट हो जाते हैं। बाकी सभी डिटेल्स आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन वगैरह के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी, जो staff selection commission government of India Bharat सरकार, ये बिल्कुल government of India central government की जॉब होती है, परमानेंट पोस्ट होती है। और इसकी जो पे स्केल वगैरह बनेगी वो आराम से आपकी शुरू में बन जाएगी, फोर्टी फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक बनेगी, बाद में सैलरी बढ़ती रहती है। तो मिनिमम ग्रेजुएट होना है या फिर अगर आप सॉरी मिनिमम ट्वेल्थ पास होना है, ग्रेजुएट भी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम ट्वेल्थ पास, बारहवीं पास होना चाहिए। यहाँ पर देखिए नोटिस बोर्ड में 26 जुलाई की डेट से अपडेट आई हुई है, notice of stenographer grade C and D examination, ये आपको चेक कर लेना है। और जो कैंडिडेट इंटरेस्टेड होंगे वो एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन के लिए यहाँ पर आपको लॉगिन और रजिस्टर करके आप अप्लाई करके यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे आप करेंगे, रजिस्टर करना होगा और रजिस्टर करके फिर यहाँ से आप एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक के लिए आप इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करके चेक करेंगे, लिंक आपको मिल जाएगी।